Hello friends, welcome to our classes. मैं बाय उपेंद्र पांडे का। इसमें जैसे कि आप लोग को मेट्रोलॉजी एंड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के बारे में आप लोग को सेकंड चैप्टर्स रेखीय तथा कोणीय मापन यानी लीनियर एंड एंगुलर मेजरमेंट के बारे में से के सेकंड वाले चैप्टर में कुछ टॉपिक आप लोग को ऑलरेडी मिले थे। ठीक, आज का टॉपिक है गेज। गेज क्या होता है, ठीक, इसके जानेंगे और इसके बारे में इसका वर्गीकरण क्या होता है, ठीक, फिर उसके बाद क्या होता है slip gauge block तैयार कैसे तैयार करते हैं, इसका यूज़ क्या होता है, इसका ज्यामितीय आकार क्या होता है, ज्यामिति की त्रुटियाँ क्या होती हैं, आज सारी चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप देखने को यहाँ पे मिलेगा। ठीक, तो वीडियो काफ़ी हेल्प होने वाली होने वाली है, तो वीडियो लास्ट तक देखिए तभी आप लोग को समझ में आएगा। ठीक, तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग को देख पा रहे हैं गेज। गेज क्या होता है कि जैसा कि आप लोग को कोई भी प्रोडक्ट बनाया गया रहा है तो एक से अधिक प्रोडक्ट बनाया जा रहा है, ठीक, यानी बहुत से सारे प्रोडक्ट बनाया जा रहा है। ठीक, तो यहाँ पे क्या होता है, बहुत से सारे प्रोडक्ट एक ही रूप में बनाए जा रहे हैं तो उनको मापने के लिए हम गेज का प्रयोग करते हैं। अगर किसी एक प्रोडक्ट बहुत सारे प्रोडक्ट बनाए जा रहे हैं तो उसमें क्या करते हैं, हम कैलिपर्स या माइक्रोमीटर से मापते हैं। कैलिपर्स या माइक्रोमीटर से मापा जाएगा तो क्या करा जाएगा, उसमें बहुत सारे काफ़ी समय लग जाएगा। ठीक, तो इसलिए हम गेज का प्रयोग करते हैं। ठीक, तो यहाँ पर जैसा कि आप लोग को डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन क्या कहते हैं कि यहाँ पे यहाँ पे क्या कहता है, किसी उत्पाद की ज़्यादा मांग को पूरा करने के लिए उस उत्पाद को ज़्यादा मात्रा में बनाया जाता है। यानी किसी भी प्रोडक्ट को ज़्यादा मात्रा से मांग पूरा किया जा रहा है तो उन प्रोडक्ट को क्या किया जाएगा, ज़्यादा बनाया जाएगा। ठीक, अधिक उत्पाद बनाने के दौरान यदि उत्पादों की माप को जांच कैलिपर्स तथा माइक्रोमीटर द्वारा किया जाए तो काफ़ी समय लगेगा। ठीक, तो वही बताया गया कि अगर किसी भी प्रोडक्ट को उत्पादों के लिए मापा जाएगा तो कैलिपर्स या माइक्रोमीटर से मापा जाएगा तो उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। ठीक, लगेगा। तो इस प्रकार की मापों की जांच करने के लिए, समय को बचाने के लिए, शीघ्रतापूर्वक जांच करने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है उसे गेज कहा जाता है। तो यहाँ पे गेज का उपयोग क्या किया जाता है कि जैसा कि आप लोग को बताया गया किसी भी प्रोडक्ट को ज़्यादा मात्रा में मापने के लिए हम गेज का प्रयोग करते हैं। तो गेज का फिगर हम दिखा दे रहे हैं, यहाँ पे कई टाइप के भी होते हैं गेज। तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग को स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, यहाँ पे आप लोग का ये गेज है। ठीक, तो यहाँ पे A M P six five one one gauge है, ए एम टी। यहाँ पे क्या होता है, क्वालिटी के बेस पे आप लोग का गेज कई टाइप से पाए जाते हैं। ठीक, तो यहाँ पे आप लोग को देख पा रहे हैं जैसा कि आप लोग को। ठीक, तो यहाँ पे गैस का उपयोग कहाँ किया जाता है, किसी प्रोडक्ट को ज़्यादा मात्रा में मापने के लिए हम गैस का प्रयोग करते हैं। तो नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आता है तो गैस का वर्गीकरण, गैस का वर्गीकरण, गैसों का वर्गीकरण कितने बेस पे किया जाता है, क्लासिफिकेशन ऑफ गैस। गैस का वर्गीकरण किस बेस पे किया जाता है, तो किसके बेस पे किया जाता है, गैसों के प्रयोजन के आधार पर। जो उपयोग किया जा रहा है, जो प्रयोजन किया जा रहा है उनके आधार पर किस बेस कितने टाइप के हो सकते हैं, कार्यशाला गेज हो गया, निरीक्षण गेज हो गया, मास्टर गेज हो गया, ठीक। तो यहाँ पे आप लोग को इसके बारे में आप लोग को थोड़ा-थोड़ा कुछ भी नहीं लिखना है, केवल आप लोग का वर्गीकरण कर देना है। वर्गीकरण आप लोग को इसके बारे में यानी क्या वो करता है, introduction of classification of gauge है, ठीक। थोड़ा थोड़ा नॉलेज है आप लोगों को आपके सिलेबस में, तो सिलेबस के अकॉर्डिंग हम लोगों को बताया गया, ठीक। तो नेक्स्ट आता है गेजों के प्रकार के आधार पर। तो गेजों का प्रकार क्या होता है, सीमा गेज हो गया, एक मानक गेज हो गया। जिसके बारे में आप लोग को सीमा गेज और मानक गेज क्या होता है पीछे आप लोगों को पढ़ने को मिलेगा। नेक्स्ट आता है टेस्ट की जाने वाली सतह के आधार पर, तो प्लग गेज हो गया और स्नैप गेज हो गया, ठीक। तो यहाँ पे नेक्स्ट आता है डिज़ाइन के आधार पर। डिज़ाइन के आधार पर कौन कौन से होते हैं, एक सीमा तथा द्विसीमा गेज, एक सिरा तथा द्विसिरा गेज और स्थिर तथा समंजनीय गेज, ठीक। तो यहाँ पे क्लासिफिकेशन ऑफ गेज के बारे में आप लोग को आई होप समझ में आएगा, ठीक। और यहाँ पे चार ही प्रकार, चार पाँच प्रकार के होते हैं, ठीक, चार प्रकार के। तो यहाँ पे चारों प्रकार के आप लोग को सही ढंग से विधिवत सही ढंग से याद कर लेना है। तो क्या होता है, कार्यशाला गेज, निरीक्षण गेज, मास्टर गेज। फिर उसके बाद प्रकार क्या आ जाता है, सीमा गेज और मानक गेज। फिर उसके बाद लास्ट वाले में तो एक ही प्रकार का है, एक सीमा गेज हो गया, द्विगेज सीमा गेज हो गया, एक सिरा तथा द्विसिरा, स्थिर तथा समंजनीय, ठीक। तो यहाँ पे आप लोग को आई होप यहाँ पे आप लोग को समझ में आएगा। तो नेक्स्ट आता है slip gauge block तैयार करना। अब slip gauge क्या होता है कि अगर किसी भी प्रोडक्ट को बनाया जा रहा है तो उसमें जो एक प्रकार से हम दर्शाने के लिए किस प्रकार से हम दर्शाएंगे उनका मेज़रमेंट किस प्रकार से है, ठीक। तो इसलिए हम slip gauge block तैयार करते हैं। तो जो ब्लॉक बनता है किसके माध्यम से, गेजों के माध्यम के माध्यम से हम लोग ब्लॉक तैयार करते हैं, ठीक। तो यह एक प्रकार से हम जो गेज में मापा जा रहा है यानी मेज़रमेंट किया जा रहा है, मेजरिंग किया जा रहा है, तो उसको हम दर्शाने के लिए हम ब्लॉक का प्रयोग करते हैं। इनका प्रयोग क्यों किया जाता है, इसका फ़ायदा क्या होता है कि अगर कोई भी मेज़रमेंट मेज़र को मेज़रिंग को हमें दर्शाना हो गया यानी दिखाना हो गया पड़ गया, तो उनके माध्यम से ब्लॉक के माध्यम से हम एकदम आसानी से ब्लॉक दिखा सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे डिफिनेशन के माध्यम से देखेंगे, स्लिप गेजों को जब एक से अधिक एक से अधिक लगाना पड़ता है, क्या लगाना पड़ता है कि माप लगानी, मेजरिंग करनी होती है, तब उनको रिनिंग विधि से एक दूसरे पर लगाकर रिलीज gauge block तैयार करते हैं, ठीक। तो उन्हीं को उन्हीं के आधार पर एक दूसरे पर लगाकर उन्हें दूसरे पर लगाकर slip gauge block तैयार कर लिया जाता है, ठीक। तो इनका उपयोग क्या क्या होता है, तो इनका उपयोग क्या किया जाता है, फर्स्ट आता है जैसा कि आप लोग को मापन यंत्रों को परिशुद्धता जांच करने के लिए कि कितनी शुद्धता है, ठीक, उनकी जांच करने के लिए आसानी हो जाती है। नेक्स्ट आता है मापन यंत्रों जैसे वाइनर, कैलिपर्स, वाइनर, माइक्रोमीटर आदि को कसने कसने में भी slip gauge का प्रयोग कसने में भी किया जाता है। नेक्स्ट आता है कोणीय मापन के समय साइन बार को सेट करने में, जो आप लोगों को एक प्रकार से हम बता दें कि slip gauge block तैयार करने के लिए आप लोग को एक प्रकार से वर्नियर कैलिपर्स में जो ऊपर लगा होता है, ठीक, तो इन्हीं के माध्यम से सेट कर दिया जाता है। और सेट करने के बाद जो मेज़रमेंट यानी स्केल पर कर लिया जाता है, ठीक, तो उनको भी दर्शाने के लिए हम इनका slip gauge का प्रयोग करते हैं। ठीक, नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आता है सूक्ष्म मापन मशीनों जैसे टूल रूम, माइक्रोस्कोप, माइक्रोस्कोप आदि की इसका उपयोग करने में किया जाता है। जो टूल रूम हो गया, माइक्रोस्कोप हो गया, उनमें भी ये यूज किया जाता है। नेक्स्ट आता है पंच तथा डाइयों आदि के निर्माण करने में। जो पंच होती है, ठीक, पंचिंग मशीन होती है और जो डाई होती है, ठीक, यहाँ पे उसका भी प्रयोग करने में किया जाता है। नेक्स्ट आता है मापन यंत्रों की माप तुलना करते हुए समय मानक के रूप में, जो टाइम जो क्या प्रोडक्ट को बनाना यानी मापन को मापन यंत्र में मापा जाता है, उनकी तुलना करने में भी किया जाता है और ये टाइम भी कम करता है। ठीक, तो आई होप आप लोगों को यहाँ पे slip gauge के उपयोग, उपयोग एकदम इजी ढंग से समझ में आएगा। और ब्लॉक क्यों तैयार किया जाता है, तो slip gauge द्वारा जो तैयार किया गया मीन्स यहाँ पे मेजरमेंट किया गया, मेजरिंग किया गया, उनको हम दर्शाने के लिए ब्लॉक का तैयार प्रयोग करते हैं। ठीक, नेक्स्ट आता है ज्यामिति आकार, जियोमेट्रिक्स फॉर्म्स। जियोमेट्रिक्स फॉर्म क्या कहता है कि अगर किसी भी प्रोडक्ट को बनाया जा रहा है तो उनका सही सही एक प्रकार से माप के आधार पर अगर जब माप सही है, उसका मेजरिंग सही है, तो उनका geometrical भी ज़रूरी है, यानी ज्यामिति भी आकार ज़रूरी है। ठीक, तो इन्हीं के आधार पर इंजीनियरिंग में अवयवों को सही ज्यामिति माप के साथ साथ उसकी ज्यामिति आकार भी होना चाहिए। अब भाई प्रोडक्ट किसी प्रोडक्ट को बनाया जा रहा है, उसका वज़न तो आप लोग को पता ही है पाँच के जी है, ठीक, और बट आप लोग को ज्यामिति नहीं सही है कि पता लगे इधर बना है उधर बना है इधर बना है, ठीक, उसका आकार ही नहीं है सही है तो किसी प्रोडक्ट का तो उसे क्या किया जाएगा, कुछ भी नहीं हो जा सकता ना। ठीक, तो एक प्रकार से जो जितना आप लोग को माप की ज़रूरत है तो उसकी उतनी के बेस पे आप लोग को ज्यामिति आकार की ज़रूरत है। तो किसी भी मेटल को बना रहे हैं, किसी भी प्रोडक्ट को बना रहे हैं, तो क्या करना सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ज्यामिति आकार और उसका मेजरमेंट, मेजरिंग। ठीक, तो बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो जो निम्न है यानी ज्यामिति आकार पे कौन-कौन से गुण होने चाहिए, तो यहाँ पे नीचे देखेंगे तो सीधापन होना चाहिए, ठीक, यानी किसी प्रकार से टेढ़ा ओढ़ा नहीं होना चाहिए। ठीक, नेक्स्ट आता है चपटापन और समतलता होना चाहिए। तो वो जो प्रोडक्ट बनेगा यानी किस प्रकार से होगा वो चपटापन होना चाहिए। फिर उसके बाद गोलिता होनी चाहिए, ठीक, उसमें इसी प्रकार से गुण होने चाहिए। सीधापन हो सकता है, चपटापन हो सकता है, गोलिता होना हो सकता है, वर्गता होना चाहिए और समांतर में भी होना चाहिए, ठीक, ऊर्ध्वाधर गति करे, ठीक, क्षैतिज गति करे, कोणीय गति करे, ठीक, वह घूर्णी वर्गों की चक्रता करे, जो आप लोग को एक प्रकार से घूर्णी करे, ठीक, उनमें सारे ये सभी गुण होने चाहिए। ठीक, किसी भी प्रोडक्ट बनाया जा रहा है तो इनमें सारे जितने सारे गुण हैं ये सारे गुण जरूर होना चाहिए। ठीक, तो आई होप आप लोगों को यहाँ पे ज्यामिति आकार एकदम सही ढंग से समझ में आएगा। तो इनका इनके क्या होते हैं, ज्यामितीय त्रुटियाँ किस प्रकार से की जाती है, ठीक। तो किसी भी प्रोडक्ट को बनाया जा रहा है तो वहाँ पे ज्यामितीय आकार में माप किया जा रहा है, ठीक। तो माप किया जा रहा है, मापने के बाद वहाँ पे कुछ ना कुछ तो त्रुटियाँ हमेशा होंगी ही, ठीक। तो किनके बेस पे होती है, सूक्ष्मदर्शी ज्यामिति हो गया और दीर्घ ज्यामितीय त्रुटियाँ। अब सूक्ष्म ज्यामितीय त्रुटियाँ में क्या क्या अंतर आता जाता है कि मशीनन क्रिया के दौरान अवयवों की सतह में सूक्ष्म अनियमित होने वाले त्रुटि को सूक्ष्म ज्यामितीय त्रुटि कहते हैं। मीन्स यहाँ पे क्या बताया गया कि मशीन के दौरान अगर किसी भी मशीन में किसी मशीन के माध्यम से कोई प्रोडक्ट बनाया रहा है तो उनकी जो सतहें होती हैं, ठीक, सतहों के कारण उसमें थोड़ी थोड़ी बहुत त्रुटियाँ हो जाती हैं, तो किसके अंतर्गत आ जाती है, सूक्ष्म ज्यामिति के त्रुटियों के अंतर्गत आ जाती है। दीर्घ त्रुटियाँ क्या होती हैं, अवयवों पर मशीन के दौरान उसकी कोई सतह आदर्श रूप से ज्यामिति चौरस तथा चिकनी नहीं बनती हैं तथा गोल अवयवों ज्यामिति कंटूर आदर्श गोल नहीं होते हैं। इस अवयवों से उत्पन्न चौरसपन तथा गोलिता की त्रुटियों को ज्यामितीय त्रुटियां कहते हैं, यानी दीर्घ ज्यामितीय त्रुटियां कहते हैं। अब किसी भी प्रोडक्ट को बनाया जा रहा है तो वहाँ पे मशीनन में थोड़ा प्रॉब्लम हो गई, ठीक, तो उसको जो एक प्रकार से हम सतह बोलते हैं, ठीक, सतह सतह नहीं सही है यानी, ठीक, तो सतहों की नहीं सही है तो उनके कारण भी हम क्या होते हैं, त्रुटियाँ हो जाती हैं। अगर छोटी सतह खराब है, ठीक, तो किसमें आ जाती हैं, सूक्ष्म में आ जाती हैं, मशीन के दौरान हो जाती हैं। अब उसमें ऑपरेशन भी किया गया, ऑपरेशन करने के बावजूद भी उसमें कुछ ना कुछ त्रुटियां आ जाती हैं, यानी बड़ी त्रुटियां हो जाती हैं, तो किसके अंतर्गत आ जाती हैं, दीर्घ त्रुटियों के अंतर्गत आ जाती हैं। इस प्रकार प्रत्येक माप की यथार्थता बनाए रखने के लिए मापे जाने वाले दीर्घ त्रुटियों को मापन तथा अध्ययन करना अति आवश्यक है। तो क्या कहता है कि जो आप लोग को सूक्ष्म त्रुटियां होती हैं उनको तो छोड़ दिया जाता है, बट आप लोग को जो दीर्घ ज्यामितीय त्रुटियां होती हैं उनको क्या किया जाता है, उन्हें सही करना पड़ता है। छोटी मोटी अगर किसी भी प्रोडक्ट को बनाया जा रहा है, किसी भी प्रोडक्ट को बनाने में अगर छोटी मोटी त्रुटियां हो जाती हैं, क्या करना है कि अगर माइक्रो गेज या, या फिर वर्नियर कैलिपर्स के माध्यम से मापा जा रहा है तब तो आप लोग को छोटी त्रुटियों को पता लगाया जा सकता है। बट अगर आप लोग वैसे साधारण मापन से माप किया रहा तो वहाँ पे आप लोग को छोटी मोटी त्रुटियों का उपयोग यानी एक प्रकार से सही रूप से नहीं प्राप्त कर सकते हैं, ठीक। तो दीर्घ ज्यामितीय त्रुटियों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो I hope guys आप लोग को ज्यामितीय त्रुटियां और ज्यामितीय आकार, ठीक, और slip gauge का उपयोग, slip gauge क्या होता है, इसका ब्लॉक क्या कैसे किया जाता है, ठीक, और gauge क्या होता है, gauge का वर्गीकरण, I hope आप लोग को समझ में आएगा एकदम इजी ढंग से। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में आप लोग का रहेगा slip gauge, slip gauge क्या होता है, इसका वर्गीकरण क्या होता है, ठीक, आप लोग को सारी चीज़ स्टेप बाय स्टेप मिलेगा, देखने को मिलेगा। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।